Gland Pharma का स्टॉक आज डाउन है बाय 20 परसेंट। जी हाँ, इस स्टॉक को आज लोअर सर्किट लग गया है। तो चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं क्या है वो रीजंस जिसकी वजह से Gland Pharma का स्टॉक आज इतना नीचे रहा है। कल मार्केट क्लोज होने के बाद Q4 के रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए Gland Pharma के, एंड वही मेजरली रीजन है कि आज स्टॉक इतना नीचे रहा है। तो चलिए जानते हैं डिटेल्स अबाउट द रिजल्ट, क्या हुआ कंपनी के रेवेन्यू का, कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी का, जिससे शेयर मार्केट ने इतना बड़ा रिएक्शन दिया है आज कंपनी के शेयर प्राइस पर। तो चलिए सबसे पहले हमें एक ट्रेंड देखना होगा कि क्वार्टरली बेसिस पर Gland Pharma के जो रेवेन्यू के Numbers थे, जो प्रॉफिटेबिलिटी के Numbers थे, वो किस तरह से आए थे। क्योंकि एक मेजर रीजन जिसकी वजह से ये सारे Numbers इतने डिप्रेस लग रहे हैं इन Q4, वो है हाई Base Effect. यानी जिस क्वार्टर से हम कंपैरिजन कर रहे हैं उनके Q4 FY23 के Numbers का, यानी Q4 FY22 से, तो उसमें कोविड की वजह से एक unreasonably high revenue and profit margins company ने उस क्वार्टर में कमाए थे, इसलिए उस कंपैरिजन में करंट क्वार्टर जो है वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस लग रहा है। सो करंटली अगर हम देखें कि क्या उनका रेवेन्यू ट्रेंड था, तो आप देख सकते हो कि मार्च 2023 यानी जो Q4 FY23 का जो क्वार्टर था उसमें कंपनी का 785 करोड़ का रेवेन्यू था। अगर मार्च 2022 से कंपेयर करें तो तब 1100 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू कंपनी ने किया था, एंड मार्च 21 में अराउंड 880 करोड़ का रेवेन्यू किया था। हालांकि मार्च 21 में भी कोविड ड्रग की वजह से थोड़ा जो वन टाइम गेन कंपनी को हो रहा है, हो रहा था इस सेक्टर में, तो वो वहां पर भी था। लेकिन मार्च 21 से जब हम कंपेयर करते हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर डिफरेंस ज़्यादा बड़ा नहीं है। मार्च 2022, इनफैक्ट पूरा FY22 ही Gland Pharma के लिए ऑन एन ओवरऑल बेसिस काफ़ी अच्छा ईयर रहा था। सो ऑब्वियसली जब कोविड के जो सारे इफेक्ट्स है वो कम हो रहे हैं, सारे ड्रग्स जो है वो कम बेचे जा रहे हैं बा, बाकी सारे कंपनी से in the US, in the rest of the world market, तो ऑब्वियसली कंपनी के Numbers पर असर यहाँ पर पड़ने ही वाला था। तो चलिए समझते हैं और क्या-क्या रीजंस है जो कंपनी ने बताए हैं, जो कंपनी जो हम देख सकते हैं कि FY23 के Numbers में ज़्यादा दिख के आ रहे हैं। सो FY23 के जो टोटल Numbers है वो FY22 के कंपैरिजन में 18% से डाउन रहे on a revenue basis. Company ने एक रीजन इसका ये बताया है कि इन्वेंट्री रेशनलाइजेशन हुआ है उनके कस्टमर्स का in the US. Gland Pharma mainly injectables के बिजनेस में है, फार्मा कंपनी है जिनका मेनली सारा business European markets, US markets में होता है। तो कंपनी का ये कहना है कि यूएस मार्केट्स में जो इनके कस्टमर्स है वहां पर इन्वेंट्री रेशनलाइजेशन हो रहा है। इन्वेंट्री रेशनलाइजेशन क्या होता है? It's just a fancy word जहां पर uh, एक सो बेसिकली जब से कोविड के ड्रग्स uh, कम बिक रहे हैं कंपनीज के ओर से, तो उनकी जो इन्वेंट्री है अबाउट those drugs वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। सो, जो भी कस्टमर्स है Gland Pharma के, उनको यहाँ पर देखना पड़ रहा है कि कौन से ड्रग्स बेचे जा रहे हैं, जो ड्रग्स नहीं बेचे जा रहे हैं उनका उन्हें क्या करना है। तो ये सारी चीज़ें उनको यहाँ पर प्लान आउट करनी है। तो ये सारी प्रोसेस की वजह से कंपनी यानी Gland Pharma की ओर से जो सेलिंग होती है वो कम हो गई है इन FY23।
इसके अलावा हाई प्राइस प्रेशर भी दिखा है, सो कंपटीशन इस सेक्टर में भी काफ़ी ज़्यादा है, जिसका इंपैक्ट कंपनी के रेवेन्यू एंड मार्जिन्स पर पड़ा है। And obviously higher base effect की बात हमने ऑलरेडी की है, तो वो एक और रीजन है। इन पर्टिकुलर Q4 के Numbers तो और भी बुरे हैं कंपनी के लिए compare to other three quarters in FY23। तो उसके लिए भी कंपनी को काफ़ी सारे रीजंस पूछे गए थे, जहां पर कंपनी ने यह कहा है कि जैसे आप देख सकते हो कि रेवेन्यू जो है वो 29% से डिक्लाइन हो गया है in this quarter compare to Q4 of FY22। तो कंपनी की एक की प्रोडक्शन लाइन है उनके एक फैसिलिटी में, तो वो भी उन्हें बंद करनी पड़ी थी क्योंकि उस लाइन को वो अपग्रेड कर रहे हैं। सो करंटली कंपनी ने काफ़ी मेजर केपेक्स किया है इन FY23, तो उस वजह से उनको उसकी जो एक की लाइन है वो बंद करनी पड़ी, जिस वजह से प्रोडक्शन नहीं हुआ एंड प्रोडक्शन ना होने से उस प्रोडक्ट का सेल भी इस क्वार्टर में नहीं हो पाया। कंपनी का जो B2C division है उसमें भी इंडिया बिजनेस जो है उसमें काफ़ी रिड्यूस्ड सेल हुआ, मेनली कोविड ड्रग रिलेटेड ही सेल था ये। सो ऑब्वियसली इस क्वार्टर में वो सेल तो कम होना ही था। इसके अलावा कंपनी का जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड का मार्केट है वहाँ पर भी जो ऑर्डर का ऑफटेक है वो काफ़ी कम रहा। मेनली उसका रीज़न सीजनैलिटी है, ऐसा कंपनी का कहना है। Q4 is not a very good season for companies drugs in those markets. इसके अलावा एक और चीज़ हुई है इस Q4 में जिसकी वजह से net profit जो है कंपनी का और कम हो गया, एंड that is कि कंपनी का एक कस्टमर है यूएस में, उसने बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर दिया, जिस वजह से एक वन टाइम 56 करोड़ का एक्सेप्शनल लॉस कंपनी को अपने बुक्स में Q4 FY23 में लेना पड़ा। So this is another reason why that has happened. So basically Q4 में सारे प्रॉब्लम्स कंपनी के लिए एक साथ आ गए। रेवेन्यू में uh, काफ़ी एक सीजनैलिटी इफेक्ट आया है, हायर बेस भी है, जो कॉस्ट है वो बढ़ गए हैं, उसके अलावा एक कस्टमर है जिसका क्रेडिट इंपेयरमेंट यहाँ पर हो गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिन्होंने एक ये सारी चीज़ों के एक साथ आने की वजह से यहाँ पर कंपनी का net profit जो है वो बहुत ज़्यादा कम दिख रहा है। अगर हम मार्जिन्स की भी बात करें, FY23 के पूरे फिस्कल ईयर के मार्जिन जो है वो 34% रहे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स, एंड हमेशा से हिस्टोरिकली Gland Pharma के मार्जिन्स अराउंड 40% रहे थे। सो कॉस्ट बेसिस पे भी कंपनी को काफी यहाँ पर चैलेंजेस फेस करने पड़े हैं। एनर्जी कॉस्ट जो है कंपनी की वो 31% से इंक्रीज हो गई है इन FY23। एम्प्लॉय कॉस्ट भी 19% से इंक्रीज हो गई है बिकॉज कंपनी को एडिशनल हेड काउंट्स बढ़ाने पड़े उनके नए प्रोडक्शन लाइंस में, तो इस वजह से मैन पावर कॉस्ट भी कंपनी को कंपनी की बढ़ गई। कंपनी ने रिसेंटली एक एक्विजिशन भी किया था, तो उसके रिलेटेड जो मर्जर एंड एक्विजिशन के कॉस्ट्स है वो भी 11% से बढ़ गए, जो अदर एक्सपेंसेस में रिफ्लेक्ट हो रहा है कंपनी के बुक्स में। तो ये सारी चीज़ें तो थी ही। एंड एक और चीज़ है जो उनके इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में कंपनी ने डिस्क्लोज की है, and that is their cash conversion cycle, जो FY23 के एंड में बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होती हुई दिख रही है। Cash conversion is basically number of days जो कंपनी को लगते हैं to convert their product into cash, यानी कंपनी प्रोडक्शन करती है, वो प्रोडक्शन इन्वेंट्रीज में जाता है, कंपनी उस प्रोडक्ट को कस्टमर को बेचती है, एक क्रेडिट पीरियड के बाद कस्टमर उसकी पेमेंट करता है। तो ये सारे साइकिल को हम कैश कन्वर्जन साइकिल कहते हैं।
सो कंपनी की cash conversion cycle F Y twenty three में 256 डेज रही, यानी प्रोडक्शन कमेंस होने के बाद 256 डेज में कंपनी को उसका रियलाइजेशन हो रहा है of the goods that they have sold. तो उतने देर के लिए कंपनी की Working Capital जो है वो स्ट्रेच हो जाती है एंड यही uh, उनके नंबर से दिख रहा है। एफ वाई ट्वेंटी वन में कैश कन्वर्जन साइकिल 191 डेज थी, जो एफ वाई ट्वेंटी टू में 180 डेज हो गई, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी थ्री में that has increase to 256 days. So ये भी एक रीज़न है जो कंपनी के Working Capital को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है। सो यहाँ पर हमने सारे रीजंस डिस्कस कर लिए कि रेवेन्यू कम क्यों हुआ, मार्जिन्स कम क्यों हुए, Working Capital सिचुएशन कैसी है। तो यही सारी चीज़ों की वजह से आज Gland Pharma का स्टॉक 20% से डाउन रहा है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी कीजिए एंड शेयर कीजिए with maximum people. And yes, InvestYadnya dot in पर हमारे Model Portfolios पर आपको बहुत अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स मिलेंगे। आपको कूपन कोड यूज करना है Yadnya to get a 30% discount and get a free e learning course. आशा है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you so much.